आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे Orchid Pharma के बारे में। लो फ्री फ्लोट होने की वजह से और एनसीएलटी प्रोसेस से बाहर निकलने के बाद इस स्टॉक ने तूफान भरी तेजी दिखाई है। क्या ये और ऊपर जा सकता है? शायद जा सकता है, पर एज अ रिटेल निवेशक आपको क्या करना चाहिए हम बताते हैं अपनी पोजीशन और हम बताएंगे अपनी सलाह भी। हो सकता है कुछ दर्शकों को यह वीडियो अच्छा ना लगे, बट दोस्तों आप एक बात समझिए, जब आलोक इंडस्ट्रीज 50 के ऊपर चल रहा था या फिर जब रुचि सोया 1500 के ऊपर चल रहा था, हमारे अकेले चैनल ने बताया था कि यहां पर मत खरीदिए, यहां बहुत प्रॉब्लम होगी, जहां पर दूसरे चैनल बोल रहे थे कि आलोक इंडस्ट्री 500 का भाव जाएगा। तो आपको थोड़ा सा अपना रैशनल लगाना है। अगर अभी तक आपने वो एक्सपीरियंस गेन नहीं किया है तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, थोड़ा सावधान होकर इस स्टॉक में बिड कीजिएगा अगर आपको बिड करनी भी है। आइए चलकर शुरुआत करते हैं हम कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन के साथ में। तो अगर हम Orchid Pharma की बात करें, सबसे पहले कंपनी का पता होना चाहिए आपको, करती क्या कंपनी है। देखिए एनसीएलटी से बाहर निकली है तो इनके पास में प्रोडक्ट के नाम पर काफी लिमिटेड है एक्चुअली। एपीआईज में चार एपीआईज इनके पास में है, जो कि ओरल, इंजेक्टेबल और वेटरनरी प्रोडक्ट और नॉन एंटीबायोटिक्स बनाते हैं, एंटीबायोटिक्स बनाते हैं। तो इसके लिए अभी इनकी जब कंपनी का प्रोडक्शन चलेगा, जब कंपनी का रिसर्च एंड इनोवेशन होगा, तो ये प्रोडक्ट की लिस्ट और लंबी होगी, जिससे इनको लॉन्ग टर्म में तो फायदा मिलेगा। बट क्या ये करंट Price इसका जस्टिफाइड है एनसीएलटी के बाहर निकलते के साथ ही? अगर हम इनकी बात करें तो देखिए 1992 में ये एस्टेब्लिश हुई थी और इसके बाद में ये एनसीएलटी के थ्रू प्रोसेस हुआ है इसका शेयर होल्डिंग का, क्योंकि इसका डेप्ट का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा था। तो ये आगे चलकर इसको कई तरह से इसका एक्विजिशन हुआ है और यहां से अब ये थोड़ा सा एक रीजनेबली लेवल पर स्टॉक है जो कि हायर एंड ऑफ वैल्यूएशन है। देखिए ये पिछले चार महीने में जब से इसकी रीलिस्टिंग हुई है 6000% ऊपर चढ़ चुका है, जो कि एक नॉर्मल बिहेवियर नहीं है स्टॉक का। तो आपको थोड़ा सावधान होना है यहां पर। अब अगर हम बात करें ये जो हुआ क्यों है, देखिए यहां पर इनकी फ्री फ्लोट बहुत कम होती है। फ्री फ्लोट क्या होता है? फ्री फ्लोट ये एक परसेंटेज ऑफ शेयर है कि आपके पास कितने शेयर हैं जो आप हैंड एक्सचेंज कर सकते हैं स्टॉक मार्केट में। तो अगर किसी के पास में एक मिलियन शेयर है हैंड एक्सचेंज करने के लिए और वहीं दूसरी कंपनी है जिसके पास में महज एक लाख शेयर हैं हैंड एक्सचेंज करने के लिए, वहीं एक तीसरी कंपनी है जिसके पास महज दस हजार है उनके पास में हैंड एक्सचेंज करने के लिए, तो यहां पर यह कंपनी का फ्री फ्लोट सबसे ज्यादा है, यहां पर मैनिपुलेशन सबसे कम होगी। यहां पर इस कंपनी का फ्री फ्लोट सबसे कम है और यहां पर ऑपरेटर की मैनिपुलेशन बहुत ज्यादा होगी। ऑपरेटर कैसे मैनिपुलेट करते हैं? जब अवेलेबल होता है, जो भी Price में अवेलेबल होता है उसको खरीदना शुरू करते हैं, दिखाते हैं कि हाँ ये स्टॉक आसमान छुएगा, ये स्टॉक अगला मल्टी बैगर बनेगा। पर वहां पर फिर क्या होता है, जो नए इन्वेस्टर होते हैं वो लोग यहां पर इस Price में फंस जाते हैं और उसके बाद ऑपरेटर इनको अपना माल बेचकर भाग जाते हैं और Price fall होता है एज अ रॉक। तो आपको ये बात समझनी है, हम ये नहीं कह रहे कि इसका Price बिल्कुल नीचे आ जाएगा, बट यहां पर ये वैल्यूएशन की दृष्टि से जस्टिफाइड नहीं है। यहां पर डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई नहीं है, तो सिंपल डिमांड सप्लाई का सिचुएशन है जिसकी वजह से ये स्टॉक यहां पर ऊपर चलता जा रहा है। अब अगर देखें रुचि सोया और ये स्टॉक में क्या फर्क हो सकता है, देखिए रुचि सोया का भी प्रीटी मच सेम था, उनके पास में केवल वन परसेंट के आसपास फ्री फ्लोट था वहां पर, और इनका स्टॉक जो था रुचि सोया का वो आगे आने वाले समय में लॉन्ग टर्म में स्टेबल हो गया। अब वहां से आप चाहें तो रीजनेबल लेवल पर जब स्टॉक फुली ट्रेड करने लगा तो आप उसको वहां पर अपने पास रख सकते हैं। अब देखिए एनसीएलटी रेजोल्यूशन के बाद में अट्ठानवे परसेंटेज होल्ड है उनके पास में, धनुका के पास में, तो इसका मतलब जो पब्लिक के पास में है वो दो परसेंट का ही फ्री फ्लोट अवेलेबल है, जिसमें से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट एक परसेंट रखते हैं और साथ ही साथ में जो आपके एफ I I हैं उनके पास में पॉइंट वन परसेंट है, तो रिमेनिंग पब्लिक के पास बहुत कम है। और उन पब्लिक में काफी ज्यादा ऑपरेटर लोग भी रहते हैं, इस बात को समझिए, सिर्फ आप और हम लोग नहीं है, वहां पर बहुत बड़े-बड़े ऑपरेटर लोग गेम खेलते हैं, जिसकी वजह से आगे चलकर इसको काम करना पड़ेगा। अब आपको पता ही होगा, हर अगर आपके पास एनसीएलटी से पहले अगर आपके पास एक हजार शेयर होते तो उसकी जगह पर आपको सिर्फ चार शेयर मिले हैं। तो ये एक बढ़िया प्रपोजिशन नहीं है, जिसके लिए आपको ये बात समझनी है कि हर टाइम पर हर जगह आप ये स्टॉक नहीं खरीद सकते हैं, क्योंकि इसमें अगर मार्केट कैप की दृष्टि से देखा जाए चार हजार करोड़ की कंपनी हो गई है, पर यह कब हुई है, जब इसका जो वैल्यू थी वो करीब करीब दो सौ करोड़ की थी। दो सौ करोड़ से चार सौ करोड़ होना एनसीएलटी के बाद में एक नॉर्मल प्रोसेस होता है। उसके बाद में जब ये मार्केट में स्टॉक आएंगे, फ्री फ्लोट स्टॉक बढ़ेंगे, तभी ये इसका आगे चलकर ग्रोथ जो है वो बढ़ेगी। अब देखिए यहां पर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के पास में जो स्टॉक होल्डिंग है वो बहुत कम है, नॉन जो ट्रेडेबल शेयर है वो अभी बहुत कम है। तो ये एक चैलेंजिंग स्टॉक बन सकता है आगे चलकर और काफी सारे रिटेल निवेशक इसमें फंस सकते हैं, क्योंकि जो ऑपरेटर जिन लोगों ने अपना एक परसेंट के आसपास स्टेक को रखा है अपने पास में, वो इसको बहुत जल्दी गिराएंगे। अगर आप देखें यहां पर तो आप इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा दोस्तों, इसको थोड़ा सा विश्लेषण करके समझाया जाएगा। जब से इसने ट्रेड शुरू किया है जनवरी दिसंबर एंड से, तो देखिए इसका जो शेयर ट्रेड हो रहे हैं वो सौ हैंड एक्सचेंज हुए, दो सौ एक्सचेंज हुए, बस इतना ज्यादा। एक अगर डिप कभी आया तो यह है, पर जो सबसे पहला वॉल्यूम आया इसमें वो है दो हजार शेयर का यहां पर। तो छह सौ रुपए का भाव जो है यहां पर किसी ने बेचना शुरू किया है अपना स्टॉक, वो यहां पर मिलना शुरू हुआ है। पर कितने क्वांटिटी गई है, महज दो हजार शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं। दो सौ दो हजार में अगर आपको सिंपल सिंपल भी कैलकुलेशन किया जाए तो ये बारह लाख से ज्यादा कमाल नहीं उठाए हैं यहां पर। अब अगले दिन यहां पर अगली जो कैंडल बनी है उसमें सात हजार शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं और इसका ये वैल्यू जो है वो करीब करीब एक हजार के आसपास है। तो इसमें भी अगर आप देखेंगे तो इतना बड़ा क्वांटम के साथ में ट्रेड हो नहीं रहा है यहां पर। इसको आपको देखना है कि लॉन्ग टर्म में ये क्या वैल्यू इसकी बन के आ रही है आपके लिए। प्लीज इस बात को समझिए, यहां पर वॉल्यूम कुछ नहीं है। जब ये ऑपरेटर जिन्होंने यहां पर माल खरीदा है 600 के आसपास और जिन्होंने यहां पर 1000 के आसपास खरीदा है, उनका रिटर्न, एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा तो वो शेयर को डंप करना शुरू करेंगे और वहां पर पब्लिक जो अभी बिड के लिए लगा रही है उनके सारे के सारे हाईएस्ट Price पर वो खरीद के कुछ टाइम के लिए फंसेंगे। तो इस बात को अगर हम यहां पर प्रोजेक्टाइल के हिसाब से दिखाना चाहें, और हम क्षमा चाहते हैं अगर किन लोगों को ये बात अच्छी ना लगे, और कुछ ऑपरेटर भाई लोग भी होंगे जो इस वीडियो को जरूर देखेंगे, उनको ये बात अच्छी ना लगे। तो देखिए यहां से ये स्टॉक जब ऊपर चलेगा, हो सकता है कुछ और ऊपर जाए, अभी हम इसकी मनाही नहीं कर सकते हैं, हम ना बता सकते हैं कि कितना ऊपर जाएगा, हो सकता है कुछ और ऊपर जाए अभी। ये देखिए अगर ये ऊपर गया यहां से तो इसका मान लीजिए एक और लेवल पर यहां पर एक और बड़ी बार बन जाती है वॉल्यूम के साथ में, तो उनका जो एवरेज कॉस्ट है वो 1000 के आसपास है, और मान लीजिए आपको यहां पर 3000 के आसपास वो स्टॉक मिल रहा है, तो आपका उनको तो फायदा मिल गया डबल, पर आप यहां पर फंस गए और यहां से जब वो गिरना शुरू करेगा तो कोई नहीं खरीदेगा उसको, और हो सकता है वो फिर वापस नीचे के रीजनेबल लेवल पर आ जाए। तो ये बात थोड़ा सा संभल के रहिएगा। अभी के हिसाब से जो इसका एवरेज वॉल्यूम बन रहा है उसको वहां पर दिखाते हैं। तो ये चीज, ये नंबर आप अपने पास ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये स्टडी आपको टेक्निकली में बहुत हेल्प करेगी जब आप ऐसी कंपनीज में स्टॉक करना, जब आप ऐसी कंपनी में निवेश करना चाहते हैं। तो अभी के लिए जो इसका एवरेज Price, अगर आपने हर एक दिन एक शेयर खरीदा है तो इसका एवरेज Price 450 है। तो इससे जितना ज्यादा डाइवर्ट होगा ये स्टॉक उतना ही ज्यादा इसको दिक्कत होगी और फिर उतना ही ज्यादा fall करेगा। तो ये एक पहला है हमारे चैनल का फाइव बाय फाइव रूल याद रखिएगा। और जब भी आप Penny Stock में निवेश करें, स्पेशली Orchid Pharma, तो 2% से ज्यादा अपनी कैपिटल मत निवेश कीजिएगा। Please please consult financial adviser. क्या ये खरीदने का अच्छा मौका है? शायद नहीं, अभी इतने लेवल पर हम इसको अवॉइड करेंगे। We have better opportunities, let it go. चाहे 3000 पर भी चला जाए, हम इसमें पैसा लगाने के कंफर्टेबल नहीं है, ना हम खुद लगा रहे हैं और ना ही हम अपने पेड मेंबर्स को लगवा रहे हैं इसमें पैसा। यहां पर हो सकता है जब ये इस फेज से निकले, जब ये यूफोरिया खत्म हो, तो फिर एक अच्छा कंसोलिडेशन फेज आएगा, वहां पर बहुत ज्यादा टाइम ये स्पेंड करेगा, उसके बाद फिर ये चलना शुरू होगा। अगर इंटरनेशनल मार्केट देखा जाए तो वहां पर बहुत प्रेशर है अभी, इसके चलते हुए ये बहुत जल्दी हो सकता है इसका कंसोलिडेशन फेज शुरू हो जाए। हमारा व्यू बिल्कुल भी बुलिश नहीं है इस स्टॉक में जब तक इसकी ट्रेडिंग, नॉर्मल ट्रेडिंग ना हो जाए, जब ये पूरे दिन तक ट्रेड ना कर सके। हमारा टारगेट अभी नहीं बताएंगे क्योंकि इसमें जब तक ये करेक्शन ना आए तब तक कोई एवरेज करने का आपको कोई फायदा नहीं है। अगर आपने इसको बाय किया हुआ है तो होल्ड मत कीजिएगा, ग्रेजुअली अपनी कॉस्ट तो एटलीस्ट निकाल ही लीजिएगा अगर आपने इसको राइट टाइम पर कभी बाय किया था। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं और अगर आप हमारे साथ ट्रेड करना चाहते हैं ज्वाइन कीजिए। जय हिंद।